गणपति बाबा मोरिया और हर चारों तरफ ये गूंज सुनाई दे रही है। देश भर में Ganesh Chaturthi की धूम देखने को मिल रही है। लालबाग के राजा की पहली झलक आज बता दें आपको कि घरों में बप्पा की स्थापना हो रही है। मंदिरों में उमड़े श्रद्धालुओं की भारी भीड़ आप तस्वीरों के माध्यम से भी देख सकते हैं। लालबाग के राजा की पहली झलक देखने के लिए श्रद्धालु पहुंच रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देशवासियों को बधाई दी है। मंदिरों में श्रद्धालुओं की भीड़ देखने को मिल रही है। तो गणपति बप्पा मोरिया की गूंज आज चारों तरफ सुनाई दे रही है। देश भर में Ganesh Chaturthi की धूम देखने को मिल रही है। देखिए ये तस्वीर आप देख सकते हैं टीवी स्क्रीन पर। तो लालबाग के राजा की पहली झलक पाकर गणेश जो भक्त है वो उत्साहित नजर आ रहे हैं, झूमते हुए नजर आ रहे हैं। तो पूरे देश भर में Ganesh Chaturthi की धूम देखी जा रही है। लालबाग के राजा की पहली झलक पाने के लिए श्रद्धालु मंदिरों में पहुंच रहे हैं। तो भगवान गणेश के अद्भुत स्वरूप लालबाग के राजा के दर्शन करने के लिए लोग पहुंच रहे हैं। तो महाराष्ट्र में इस साल आपको बता दें कि गणेशोत्सव बड़े ही धूमधाम से मनाया जा रहा है, क्योंकि आपको बता दें कि कोरोना के वजह से लोग नहीं पहुंच पाए थे पिछले दो सालों से। इस साल जो श्रद्धालु हैं वो पहुंच रहे हैं बप्पा के दर्शन करने के लिए। तो इस बार राज्य सरकार ने सभी कोरोना प्रतिबंधों को वापस भी ले लिया है और इस साल गणेश मंडलों को जुलूस की अनुमति भी दी गई है। तो देखिए तस्वीरों के माध्यम से आप देख सकते हैं कि जो श्रद्धालु हैं बप्पा के दर्शन करने के लिए पहुंच रहे हैं। लालबाग के राजा की पहली झलक पाने के लिए श्रद्धालुओं में काफी उत्साह नजर आ रहा है। जो श्रद्धालु हैं वो झूमते हुए नजर आ रहे हैं। देखिए पूरे देश भर में आज Ganesh Chaturthi का त्योहार मनाया जा रहा है। तो लाल बागशाह के दर्शन करने के लिए हर साल हजारों की संख्या में भक्त पहुंचते हैं। तो इस मौके पर आपको बता दें कि गणेश भक्तों में काफी जोश देखने को मिलता है। गणपति बप्पा मोरिया का जाप करते हुए गणेश का स्वागत किया जाता है।
तो पूरे देश भर में Ganesh Chaturthi की धूम देखने को मिल रही है। आज घरों में बप्पा की स्थापना की जा रही है। मंदिरों में भी काफी श्रद्धालुओं की भीड़ देखने को मिल रही है। दूर दूर से जो श्रद्धालु हैं बप्पा के दर्शन करने के लिए पहुंच रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी देशवासियों को बधाई दी है। तो पूरे देश भर में Ganesh Chaturthi की धूम देखने को मिल रही है। तो देखिए, आज घरों में बप्पा की स्थापना की जा रही है। तस्वीर के माध्यम से हम आपको टीवी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं कि जो श्रद्धालु है वो पहुंच रहे हैं गणेश बाबा के दर्शन करने के लिए। तो आज गणपति बप्पा मोरिया चारों तरफ यही गूंज सुनाई दे रही है। तो लालबाग के राजा की पहली झलक पाने के लिए जो श्रद्धालु हैं वो आतुर नजर आ रहे हैं, मंदिरों में पहुंच रहे हैं और आज हर कोई अपने घर में स्थापना कर रहा है। गणेश की पूजा अर्चना की जा रही है। भगवान गणेश की पूजा अर्चना आज पूरे देश भर में की जा रही है। तो Ganesh Chaturthi की धूम पूरे देश भर में देखी जा रही है। लालबाग के राजा की पहली झलक पाने के लिए जो श्रद्धालु है वो पहुंच रहे हैं। तो आपको बता दें कि कोरोना के वजह से दो सालों से जो श्रद्धालु हैं वो गणेश उत्सव नहीं मना पा रहे थे, लेकिन इस बार काफी श्रद्धालु मंदिरों में पहुंच रहे हैं बप्पा के दर्शन करने के लिए। तो Ganesh Chaturthi की धूम आज चारों तरफ दिखाई दे रही है। आज हर कोई गणेश के दर्शन करने के लिए पहुंच रहा है, अपने घर में गणेश की स्थापना कर रहा है। तो मंदिरों में भी काफी भीड़ देखने को मिल रही है। देखिए, तस्वीरों के माध्यम से आप देख सकते हैं कि गणपति बप्पा के दर्शन करने के लिए जो श्रद्धालु हैं वो पहुंच रहे हैं, भगवान के दर्शन कर रहे हैं, पूजा अर्चना की जा रही है। तो जो श्रद्धालु हैं उनमें काफी उत्साह देखने को मिल रहा है।
नमस्कार करायचा गणपती देवाय देवता नमस्कार नमः शिवाय सहस्रपादान पूजन सर्वाधिक देवता
तो लाल बागचा राजा की आज पहली झलक दिखाई गई और श्रद्धालुओं में काफी उत्साह नजर आ रहा है। तो देखिए, आप सुन सकते हैं गणपति बप्पा मोरिया के जयकारे लग रहे हैं। जो श्रद्धालु हैं वो पूजा करते हुए नजर आ रहे हैं। इन तस्वीरों के माध्यम से जो हम आपको टीवी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं, देखिए गणेश भगवान गणेश की ये प्रतिमा जो कि काफी अद्भुत है और जो श्रद्धालु हैं वो पहुंच रहे हैं बप्पा के दर्शन करने के लिए। पूरे देश भर में आज गणेश उत्सव की धूम देखने को मिल रही है।
सर्वदेवता सर्वस्कर पूजार्थ महा हरिद्रानि पूजनं करते पूजन कुंकू टाकायचा कुंकू अर्थ सौभाग्याने कुंकू भाग्यात महा हरिद्र
तो महाराष्ट्र में इस साल गणेशोत्सव बड़े ही धूमधाम से मनाया जा रहा है, क्योंकि आपको बता दें कि राज्य सरकार ने सभी कोरोना प्रतिबंधों को वापस ले लिया है
गंधाक्षरे स्थापित अलंकारार्थे आकृत गंधाक्षराणि सर्व समर्पयामि।
और इस साल गणेश मंडलों को जुलूस की अनुमति भी दी गई है।
पुष्पार्थ माध्यादिनी सुगमे खयरतानि
हम्म हम्म
देखिए किस हिसाब से जो श्रद्धालु हैं पूजा अर्चना कर रहे हैं, आप तस्वीरों के माध्यम से देख सकते हैं।
फूलपत्रं कर्षे पूजन्त सर्वदेवताभ्यो नमः। श्रीयञ्ज भक्तैनां मन्त्रै पादवासी सहनशी नमस्कार करायचा।
अरे यार सब लाइट चालू कर दिया उसने।
नमः शिवाय। सहस्र पादान पूजन्त सर्वधी गंधर्व तीन वेळा खाली करायचा।
वो भरत भाई, वो लाइट बंद करने बोलो ना वो।
तो गणपति बप्पा मोरिया की गूंज चारों तरफ सुनाई दे रही है।
खाली केल्यानंतर महालक्ष्मी महा सिद्धोदक पूजन्त सर्वदेवताभ्यो नमः।
लालबाग के राजा की पहली झलक पाने के लिए जो श्रद्धालु हैं वो आतुर नजर आ रहे हैं।
आता द्यावाय देवताभ्यो नमः। सिद्धोदक पूजनांचे कर्षे पूजन्त सर्वदेवताभ्यो नमः। प्रियाय नमः। सिद्धोदक पूजनांचे कर्षे पूजन्त सर्वदेवताभ्यो नमः। सबल पूजांत सर्वदेवताभ्यो नारायण गंध लावायचा।
तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी देशवासियों को बधाई दी है।
श्रीगंध गंध गंधार्थे महा गंधद्रव्य पूजनं सर्वतीं देवताभ्यो नमः।
गणपति बप्पा मोरिया की जो गूंज है आज चारों तरफ सुनाई दे रही है।
सिद्धोदक हळद कुंकू टाकायचा। हरिद्र हरिद्रार्थं सर्वदेवता सर्वस्कर पूजार्थे महा हरिद्राणि कुंकुम सर्व सर्वदेवताभ्यो नमः।
तो आपको बता दें कि लाल बादशाह के दर्शन करने के लिए हर साल हजारों की संख्या में जो श्रद्धालु है वो पहुंचते हैं।
अष्टगंधान पूजन्त सर्वदेवता सर्वदेवताभ्यो नमः। अलंकारार्थे स्थापित अलंकारार्थे आकृत अक्षधान गंधाक्षदानि सर्व समर्पयामि।
तो आज गणेश भक्तों में काफी उत्साह दिखाई दे रहा है।
सकल पूजार्थे नमः।
गणपति बप्पा मोरिया का जाप कर गणेश का स्वागत किया जा रहा है।
अक्षदान पूजांत सर्वदेवता इति फूल घालायचा। फूल पुष्पार्थ माध्यादिनी खयरतानि फूल पुष्पांचे करशी पूजन्त सर्वदेवताभ्यो नमः। सिद्धोदक पूजनेंचे करशी पूजन्त सर्वदेवता नमः। प्रवाह नमः समुद्वासनं बेलोपत्रवेत बेलोपत्राणि उत्तम गातुरं सर्वदेवताभ्यो नमः। सिद्धोदक पूजन्त सर्वदेवताभ्यो नमः। प्रियाय भक्तैनां मन्त्रै पादवासी स राशि पूजन्त सर्वदेवताभ्यो नमः। दुर्गाय नमः। पूर्वस्थान्तं सिद्धोदक पूजन्त सर्वदेवता सर्वसकल पूजा कलशावती तीन सोन्या पाणी घालायचं।
तो मंदिरों में काफी भीड़ दिखाई दे रही है। देखिए तस्वीरों के माध्यम से आप देख सकते हैं कि यहाँ पर बप्पा गणेश की पूजा अर्चना की जा रही है।
नारळ पळी त्रिशूल आरती अगरबत्ती खाली आता द्यावाय देवताभ्यो नमः।
जो श्रद्धालु हैं वो पूजा करते हुए नजर आ रहे हैं।
सिद्धोदक कलश जपजलम गंगे।
विधि विधान से पूजा अर्चना की जा रही है। तो पूरे देश भर में Ganesh Chaturthi की धूम देखने को मिल रही है। लालबाग के राजा की पहली झलक देखिए आप देख सकते हैं टीवी स्क्रीन पर। आज घरों में बप्पा की स्थापना की जा रही है।
तो देश विदेश से जो भक्तजन है वो पहुंच रहे हैं बप्पा के दर्शन करने के लिए। पूरे देश भर में Ganesh Chaturthi की धूम देखने को मिल रही है। सुबह से ही गणपति बप्पा मोरिया के जयकारे गूंज रहे हैं, लोग काफी उत्साहित नजर आ रहे हैं और आज हर कोई अपने घरों में बप्पा की स्थापना कर रहा है। तो आपको बता दें कि मुंबई के सबसे मशहूर लालबाग के राजा की पहली झलक भक्तों को दिखा दी गई है और जो भक्तजन है काफी उत्साहित नजर आ रहे हैं। तो पिछले दो सालों से कोरोना के चलते ये त्योहार बहुत ही साधारण तरीके से मनाया जा रहा था, लेकिन इस साल श्रद्धालुओं में काफी उत्साह देखने को मिल रहा है। आप तस्वीरों के माध्यम से देख सकते हैं कि जो भक्तजन है वो गणपति बप्पा के दर्शन करने के लिए पहुंच रहे हैं। तो पिछले साल कोरोना की वजह से भक्तों को सिर्फ ऑनलाइन दर्शन ही कराए जा रहे थे, लेकिन इस बार जो दर्शन करने के लिए श्रद्धालु हैं वो पहुंच रहे हैं। गणपति बप्पा की जो जयकारे की गूंज है आज चारों तरफ सुनाई दे रही है। तो पूरे देश भर में दस दिनों तक बहुत ही धूमधाम के साथ ये त्योहार मनाया जाएगा। तो आपको बता दें कि लालबाग के राजा में इस बार बारह फीट के विशाल गणेश जी की मूर्ति सिंहासन पर अपनी शाही मुद्रा में नजर आ रही है और इस साल की जो थीम है वो अयोध्या राम मंदिर रखी गई है। तो जो भक्तजन है काफी उत्साहित नजर आ रहे हैं। तस्वीरों के माध्यम से आप देख सकते हैं गणपति बप्पा मोरिया की गूंज आज चारों तरफ सुनाई दे रही है। भक्तजन काफी उत्साहित नजर आ रहे हैं। तो दर्शन करने के लिए जो श्रद्धालु है वो पहुंच रहे हैं। लंबी लंबी लाइनें देखने को मिल रही हैं, पंडाल लगाए गए हैं और लंबी लंबी लाइनों में लगकर लोग भगवान गणेश की दर्शन कर रहे हैं।
तो चलिए मुंबई का रुख कर लेते हैं। संवाददाता राहुल पुजारी हमारे साथ लाइव जुड़े हुए हैं। राहुल, देखिए आज पूरे देश भर में Ganesh Chaturthi की धूम देखने को मिल रही है। सुबह से ही भक्तों के जो लाइनें हैं वो देखने को मिल रही हैं। भगवान के दर्शन करने के लिए लोग सुबह से ही पहुंच रहे हैं। अभी फिलहाल क्या तस्वीरें देखने को मिल रही है, कितने उत्साहित भक्तजन नजर आ रहे हैं?
देखिए, ऐसे में जैसा कि आपको बता रहा हूँ, सुबह से ही आज Ganesh Chaturthi है और महाराष्ट्र का बहुत बड़ा महोत्सव है जो हर पंडाल मैं इस समय लालबाग के राजा के पास खड़ा हूँ, आप देखते तांता लगा है श्रद्धालुओं का, सुबह से ही तांता लगा है और संख्या बढ़ती चली जा रही है। और ये महाराष्ट्र का बहुत बड़ा उत्सव है और इसको मनाया जाता है। यहाँ ऑफिस की छुट्टी भी कर दी जाती है ग्यारह दिन के लिए। ये ग्यारह दिन का महोत्सव है और महाराष्ट्र में बहुत उल्लास से और बहुत श्रद्धा से इसको मनाया जाता है।
जी,
ऐसा माना जाता है कि लालबाग के राजा के पास जो भी आता है दर्शन करने, उसकी मनोकामनाएं पूरी हो जाती है। और लालबाग के राजा की आप देख सकते हैं कि बहुत लंबी लाइन लगी हुई है। अभी तो शुरुआत है, शाम तक बताते हैं कि एक से डेढ़ लाख दो लाख श्रद्धालु दर्शन करेंगे। यहाँ पे वी वी I P लोगों का भी तांता लगा रहता है, देश विदेश से लोग भी आते हैं और यहाँ पे दर्शन किया करते हैं। देखिए, मैं आपको श्रद्धालुओं से बात कराने की भी कोशिश करता हूँ। और दो साल बाद कोरोना काल के बाद आप दर्शन करने आए, कैसा लग रहा है?
बहुत अच्छा लग रहा है।
आ, ये मतलब आप लोग जो दर्शन करने आए, पहले दर्शन करने आए थे क्या?
नहीं नहीं, पहली बार
पहली बार आप आए हो। आप देखिए श्रद्धालुओं को भी बड़ी उत्साह है, कितनी लंबी लाइन है, जहाँ तक मेरी नजर जा रही है यहाँ से लाइन शुरू है। अभी लाइन के दर्शन करने के लिए लोग प्रतीक्षा कर रहे हैं और यहाँ पे श्रद्धालुओं की संख्या बढ़ती चली जा रही है। यहाँ पे हर हर आदमी दर्शन करने के लिए उत्साहित रहता है। लाल बाग के राजा के एक बार दर्शन हो जाए तो उनको लगता है जिंदगी धन्य हो गई। आयुषी
जी राहुल, देखिए जो हम आपके पीछे देख सकते हैं कि श्रद्धालु बड़ी तादाद में पहुंच रहे हैं लालबाग के दर्शन करने के लिए। तो वहां पर जो लालबाग के राजा है उनकी पहली झलक लोगों को मिल चुकी है। उनसे पूछिए कि पिछले दो साल से लगातार ऑनलाइन दर्शन ही कर पा रहे थे, इस बार खुद जाकर के भगवान के दर्शन कर रहे हैं, कितना उत्साह और इस बार कितना ज्यादा उनमें रौनक दिखाई दे रही है। तस्वीरों के माध्यम से एक बार दिखाइए और बातचीत करने की भी कोशिश कीजिए।
दर्शन भी हो रहे थे, अब कैसा लगा आपको दर्शन करने आए हैं? बहुत अच्छा लग रहा है। कोरोना काल में आप दर्शन नहीं कर पाए थे।
को मिल रही है। तो लालबाग के राजा की पहली झलक पाने के लिए जो श्रद्धालु है वो पहुंच रहे हैं, आतुर है वो नजर आ रहे हैं। काफी लाइनों में भी लग करके लोग भगवान के दर्शन कर रहे हैं। तो आज घरों में बप्पा की स्थापना की जा रही है और मंदिरों में श्रद्धालुओं की भारी भीड़ देखने को मिल रही है।
तो महाराष्ट्र में ये त्योहार बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है और आप तस्वीरों के माध्यम से देख सकते हैं कि गणपति बप्पा के जो जयकारे की गूंज है वो सुनाई दे रही है।
सर्वेता सर्व सकल पूजा नमः।
पूजा की जो विधि विधान है वो चल रही है।
हरितानि कुङ्कुमं पूजनं स देवताभ्यो नमः। कुङ्कुम कुङ्कुम नमः। रक्तताम्बूलमाष्ट गंधा कुङ्कुम पूजन्त स देवताभ्यो नमः। शुद्धोदकपदने च कर्षे पूजन्त स देवताभ्यो नमः। सर्वदेव नमः संस्वाकं केशुबन्धः फूल पुष्पात माध्यादने सुगन्धने पयरतानि पूर्व फूल पुष्पने च कर्षे पूजन्त देवताभ्यो नमः।
तो Ganesh Chaturthi की धूम आज पूरे देश भर में देखने को मिल रही है। लालबाग के राजा की पहली झलक देखने को मिली और जो भक्तजन है काफी उत्साहित नजर आ रहे हैं, क्योंकि देखिए पिछले दो साल से कोरोना के संक्रमण की वजह से लोग नहीं पहुंच पा रहे थे।
देवताभ्यो नमः।
तो मंदिरों में श्रद्धालुओं की भीड़ देखने को मिल रही है। तस्वीरों के माध्यम से आप देख सकते हैं कि जो श्रद्धालु हैं वो बप्पा के दर्शन करने के लिए पहुंच रहे हैं और इस बार जो श्रद्धालु काफी उत्साहित नजर आ रहे हैं। आज देश भर में Ganesh Chaturthi की धूम देखने को मिल रही है। चारों तरफ गणपति बप्पा मोरिया के नारे सुनाई दे रहे हैं, गूंज सुनाई दे रही है और लोग काफी उत्साहित नजर आ रहे हैं। देखिए दो साल कोरोना की वजह से जो श्रद्धालु हैं वो मंदिरों में नहीं पहुंच पा रहे थे और भगवान के ऑनलाइन दर्शन कर रहे थे, लेकिन इस बार जो श्रद्धालु है खुद मंदिरों में पहुंच रहे हैं, पंडालों में पहुंच रहे हैं और गणपति बप्पा के दर्शन कर रहे हैं और काफी उत्साहित जो श्रद्धालु हैं वो नजर आ रहे हैं। तस्वीरों के माध्यम से आप देख सकते हैं।
तो देखिए लगातार हम आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं और रिपोर्टर्स हमारे साथ लाइव बने हुए हैं। और जिस हिसाब से देखिए गणेश चतुर्थी की धूम आज देखी जा रही है, काफी ज्यादा जो श्रद्धालु है उत्साहित नजर आ रहे हैं। हमारे साथ है राहुल, लगातार बने हुए हैं। राहुल, अभी क्या तस्वीरें देखने को मिल रही हैं? भक्तजनों से भी बातचीत करने की कोशिश कीजिए, कितना उत्साहित नजर आ रहे हैं, क्योंकि कोरोना की वजह से दो साल केवल ऑनलाइन दर्शन कर पा रहे थे और इस बार खुद जो श्रद्धालु है बप्पा के दर्शन करने के लिए पहुंच रहे हैं। मंदिरों में भी काफी भीड़ देखने को मिल रही है।
जी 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 ऐसे मैं कोशिश कर रहा हूँ श्रद्धालुओं से बात करने की। इस समय देखिए आप गणपति छोटे बड़े गणपति
लेके जा रहे हैं। दो साल बाद दो साल बाद दो साल बाद आप लोग दो साल बाद आप लोग कोरोना काल के बाद बप्पा को लेके जा रहे हैं, कैसा लग रहा है वो दर्शन कर रहे हैं? बहुत अच्छा लग रहा है। दो साल बाद।
तो चलिए राहुल से संपर्क साधने की कोशिश करेंगे। तो तस्वीरों के माध्यम से आप देख सकते हैं मुंबई से सीधे लाइव तस्वीर, देश भर में गणेश चतुर्थी की धूम देखने को मिल रही है। लालबाग के राजा की पहली झलक देखने के लिए श्रद्धालुओं की काफी भीड़ देखने को मिल रही है। तो श्रद्धालु काफी उत्साहित नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि मुंबई में ये त्योहार बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है, पूरे देश भर में ये त्योहार बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है और आज घरों में बप्पा की स्थापना की जा रही है। मंदिरों में श्रद्धालुओं की भारी भीड़ देखने को मिल रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी देशवासियों को बधाई दी है। तो देश भर में गणेश चतुर्थी की धूम देखने को मिल रही है। मुंबई से सीधे लाइव तस्वीर आप टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं। देखिए कि किस हिसाब से गणपति बप्पा की पूजा अर्चना की जा रही है, विधि विधान के साथ पूजा की जा रही है और जो श्रद्धालु है काफी उत्साहित नजर आ रहे हैं। हमने आपको तस्वीरें दिखाई, लोगों की बातचीत भी सुनाई। जो श्रद्धालु पहुंच रहे हैं इस बार काफी उत्साहित है और देश विदेश से लोग मुंबई पहुंचते हैं गणेश के दर्शन करने के लिए और भगवान गणेश के दर्शन करने के लिए लोगों में काफी उत्साह दिखाई दे रहा है। लालबाग के राजा की पहली झलक पाने के लिए जो श्रद्धालु हैं देश विदेश से पहुंच रहे हैं।
तो आज घरों में बप्पा की स्थापना की जा रही है। सुबह से ही मंदिरों में भी काफी भीड़ देखने को मिल रही है, जगह जगह पंडाल लगाए गए हैं। तो देखिए ये अद्भुत तस्वीर आप देख सकते हैं टीवी स्क्रीन पर, जगह जगह पर पंडाल लगाए गए हैं, जगह जगह पर गणपति बप्पा की गूंज सुनाई दे रही है। तो Ganesh Chaturthi का त्योहार पूरे देश भर में मनाया जा रहा है। हमने आपको तस्वीरें भी दिखाई और कोरोना की वजह से लोग नहीं पहुंच पा रहे थे भगवान के दर्शन करने के लिए, लेकिन इस बार भक्तजनों में काफी उत्साह देखने को मिल रहा है। चलिए फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए आप देखते रहिए Network ten. जय हिंद।